हुआ आपके ख्रश का अगला कदम क्या होने वाला है क्या होगा उनका next action ठीक है और कब देखने को मिलेगा आपको उनका next action यह भी हम check out करेंगे ठीक है तो चले देखते हैं आपके ख्रश का अगला कदम लेकिन उससे पहले subscribe जरूर करना है बेल आइकन जरूर प्रेस करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी मैं को न्यू वीडियो पोस्ट करती हूं और येस आप चाहते हो ना मैं आपके लिए और वीडियो बनाओ तो लाइक भी कर दो फटा फट से ठीक है चले देखते हैं आपके ख्रश का अगला कदम क्या है तो डिवाइन से यूनिवर्स से कहीं न कहीं प्रे करें कि आपको आज अच्छी सी गाइडन्स मिलें जो आपके लिए वो अहौत हेल्फुल रहे हैं जो भी गाइडन्स आप देखो ठीक है उस गाइडन्स को कहीं न कहीं आप यूनिवर्स और डिवाइन की गाइड चीज के लिए हमने प्रे करा है उनसे उस चीज के लिए है ना तो भगवान क्या पता आपको आज इस वीडियो के थ्रू इस इन काज के थ्रू आज मेरे थ्रू मेरे थ्रू क्या इस वीडियो के थ्रू मैं कहूंगी कि आपकी हेल्प कर रहे हूं आपको गाइड कर रहे हूं ह तो उस guidance को लो ठीके समझो एक बार शान्त दिमाग से सोचो ओके चले आगे देखते हैं जब मैं काज को shuffle करनू तो अपने person के बारे में सोचते रहना चले देखते हैं आपके person का अगला कदम क्या होगा उनके next action five of pentacles is here देखते हैं temperance queen of cups जखते हैं page of cups is also here beautiful bottom two of cups at the bottom of the deck beautiful चले मैं पहले सारे cards पे कर लेती हूँ ठीक है फिर मैं आपको बताऊंगे आपके crush का अगला कदम क्या होगा see crush वो person होता है guys ठीक है जिसके अभी तक आपने अपनी feelings मतलब जिसके सामने या तो express नहीं करिये जिस person के साथ अभी आप relationship में नहीं आए हो ठीक है लेकिन आपकी भावनाएं उस person से जुड़ी हूई है आपकी feelings उस person से जुड़ी हूई है कि वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है है ना जानना चाहते हो अप उसके बारे में उसे एक crush कहा जाता है right तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वो उस next action कब लेगा यह specifically आपके साथ ना तब resonate करेगी अगर मैं कहूंगी कि आपको genuinely पता है कि उसे भी मालूम है हलका हलका ठीक है पेशन्स क्योंकि यहाँ पर उसके next action तो तभी होंगे ना जब उसे भी मालूम होगा कि वाक्य में वो पसंद तो करता है लेकिन वो अभी तक action गोई नहीं ले रहा है क्यों नहीं ले रहा action projection adventure स्क्रिजोफेर्णिया मतलब आज तो एकदम ऐसे काथ उपकर आए है तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि यह जो परसन है ना इसे कहीं ना कहीं बहुत अभी तो मुझे पेशन्स की एनर्जी में दिख रहा है कोई action लेते हुए भी नहीं दिख रहा है लेकिन यह ऐसा person है जो ना भाग रहा है जा रहा है भाग रहा है यह person किस चीज से भाग रहा है कि इसकी जिन्दिगी में कोई सच्चा प्यार कैसे आ सकता है इसको यकीन नहीं हो रहा है चीज का कि कोई इसे भी पसंद करेगा कोई इसे भी like करेगा ठीक है और इसे वो जो है ना इसकी mind thought ऐ कि इस दुनिया में सच्चा प्यार होता ही नहीं है, इसके thoughts ऐसे बन चुकिए है, तो इसे यह यकीन नहीं आ रहा कि मुझे सच्चा प्यार कैसे मंझाए, मेरे लिए कोई पागल कैसे हो रहा है, मेरे बारे में कोई इतना कैसे सोच रहा है, इसे अपने उपर ही confidence नहीं है five of cups देख लो अपने ही उपर confidence नहीं है night of cups देख पेज of cups देख लो यहांपर तो क्या कर रहा है compromise की situation अपने लिए ही यह person positive नहीं है भाग रहा है, सोच रहा है इस चीज़ के बारे में क्या मुझे कोई पसंद कैसे कर ले इसके दिमाग में यह वाद fit नहीं वैठ ले कि मेरे ले भी कोई care कर रहा है मुझे इस दुनिया में भी सच्चा प्यार जैसी चीज़े से लगता था, कि सर्फ TV, films में होती है genuinely कोई ऐसे सच्चा प्यार नहीं कर सकता genuinely कोई हमारे ले compromise नहीं कर सकता ठीक है, जब से आप इसे मिले हो ना लेकिन फिर भी यह आपके पीछे भागता है फिर भी यह अपने आपको आपसे दूर भागने की कोशिश करता है लेकिन सोचता आपके बारे में ही है इसका दिल करता है, मैं आप ही के साथ तलर्ट करूँ मैं आप ही से कॉल पर बात करूँ आप ही को मेसेच करूँ कहीं घूमने फिर ने जा रहे है, ड्वेंचर करने जा रहे है तो भी से यह चीज लगता है, काश आप साथ में होते काश आप के साथ में एंजॉय कर पाता आपनी जिन्दगी ठीक है, इसे न, इसके पास्ट में में भी पॉसिबल है कि कुछ अच्छा नहीं हुआ कोई लेडीज की लाइफ में आई थी या कोई डिफरेंड मेल, अगर मैन है तो कोई गर्ल, वुमेन उसकी लाइफ में आई थी या फिर अगर कोई फीमेल है तो कोई बॉय या मेल उसकी लाइफ में आया था ठीक है, जो उसे सर्फ टाइम पास की तरह ले रहा था, ठीक है, जिसने शायद उसको चीटिंग करी है उसके साथ उसको एमोशन्स को समझा नहीं, ठीक है और अब उस परसन से ब्रेकप के बाद, जब उसके सामने उसकी असलियत आई नहीं इस परसन की तो बहुत टूटिया था बहुत टूटिया था इसे तब माइंड थॉट पाटन ऐसा बन गया था, सच्चा प्यार आप करना ही नहीं है, सच्चा प्यार जैसी ले ही नहीं पाया ठीक है, इसलिए वो अभी तक action आपके ले ही नहीं पाया जबकि आप उसको नहीं पता अगर soulmate twin flame, ऐसे words आप उस परसन के सामने use करोगे ना, तो आपको खुद पता चलेगा वो उन चीजों को पर believe ही करना बंद कर चुका है और this is the card of a twin flame ठीक है, आपका twin flame, आपको जो complete कर रहा है ठीक है, और ये sprizofenia क्या गह रहा है card confusion में अटका हुए इधर जाओ, इधर जाओ भया मैं किधर जाओ कहां जाओ मैं है ना, उसे समझ में ही नहीं आ रही है ये बाते ठीक है तो ये उसका अभी का thought pattern ये बना हुआ है इसलिए अभी तक उसने कोई action नहीं लिया ठीक है, next जहां तक ही, लेकिन मैं अगर अब जैसे हम देख रहे हैं कि उसका next action क्या होगा, उसका अगला कदम क्या होगा, तो हो सकता है, दो situation यहाँ पर दो groups हम create करते हैं, पहला ये क्यों हो सकता है, आप लोग कहीं घूमने फरने का plan बनाओ साथ group, आपका friends group हो सकता है, school में हो तो कोई group बन सकता है, college में हो तो कोई friends का group, office में हो तो कोई friends का group, families में हो, मतलब family friend वगेरा है, तो कोई group, ऐसे किसी function पर आप जा सकते हो क्या कोई separate वोई function हो सकता है, ये first group की बात में बता रही हूँ, ठीक है तो वहाँ पर जाकर उसका कोई action आपको देते हुए, मुझे दिख रहा ठीक है, पहला action तो ये adventure का मुझे दिख रहा है, कि कई गूमने फिरने गए हो, वहाँ पर आपसे बाते शुरू हुई, आपको judge करने की उसने कोशिश करी कि आप कैसे person हो, genuinely कहीं सर्फ उसके साथ time pass या taken for granted वाला काम तो नहीं कर रहे हो, आपको judge करने की कोशिश करी, और at last क्या हुआ आपको जब उसे पूरे तरीके से यकीन हो जाएगा, जल्दी से उसका action नहीं आएगा, time period हम देखेंगे, at the end, ठीक है end में हम time period भी देखेंगे कि कब आएगा उसका action, लेकिन अभी मैं आपको यह बता रहे हुँ कि ऐसा कुछ situation आपके साथ बन सकती है, कि कहीं घूमने फिरने गए, ठीक है चाहे एक छोटा सा trip हो कोई कोई छोटा सा trip, वहाँ पर जाकर आपने बातचीत हुई और वहाँ जाकर उस person ने अपनी feelings को समझना शुरू करा ठीक है, आपके बारे में सोचना शुरू करा, कि genuinely हाँ, यह सही person है मैं इस person के लिए सही feel कर रहा हूं ठीक है, अब मुझे इसके लिए कोई action ले लेना चाहिए, तब जाकर कहीं कोई proposal आ सकता है ठीक है कोई भी group, यह हो गई group one की बात दूसरा group मुझे यहाँ पर जो दिख रहा है was that क्योंकि it was like कहीं हो सकता है कि वो आपको social media, facebook या whatsapp के through आपसे बाते करना शुरू करेगा यह person, ठीक है आपको judge करने की कोशिश करेगा आपको ideas देगा कि अगर तुम ऐसा करती तो क्या करती ऐसा होता तो तुम क्या करती या तुम क्या करते ठीक है, ऐसे कोई ideas देने की आपसे आपको judge करने की कोशिश करेगा on social media यह group 2 की बात कर रही है तो इस तरीके से भी उनका कोई action आपकी तरफ आ सकता है ठीक है, और आपसे उसकी बात शुरू हो सकती है ठीक है, और इस group के through भी आपके बात start हो सकती है आप दोनों की और वहाँ पर जब वो इस चीज को लेकर sure हो जाएगा के हाँ yes यह person मेरे लिए correct है genuinely अपने past को वो भुला कर आगे move कर पाएगा तब जाकर कहीं वो अपना कोई next action आपको दिखाएगा clear, तो यहाँ पर हमें दो actions उसके नजर आए है इस person की अभी तो वो patience की energy में है अभी तो वो compromise की energy में है आपको project आपको देख रहा है, आपको judge कर रहा है अभी balance बिठाने की कोशश कर रहा है, अपने mind में बिठाने की कोशश कर रहा है लेकिन जैसे ही situation आईगी तो वो action भी लेगा अब यह action हमारे पास next question आता है कि action आएगा कब तो चली angel cards से देखते हैं कि आपका next action आपको कब मिलेगा, तो dear angels please help करे मुझे मेरे viewers को जानने में कि उनके person का next action कब आएगा yellow card है, smith say and oh a year from now और दूसरा, communicate clearly आपके पास खुद guidance उठकर आई है यानि अब जैसे 2000 year from now का मतलब यह नहीं है कि अगले साल जाकर action आप देखेंगे year from now यानि अपसे लेकर अभी जो आज इस time आप इसे देख रहे हो इससे अगले साल, इस पूरे साल के बीच में कभी भी आप उसका या action देख लोगे जब भी आपके साथ उसकी ऐसी situation बनी तब आप उसका या action देख लोगे उससे communicate करो clearly जो भी वो पूछे आप मत भागो आपको उससे सही से communicate करना है ठीक है तो जब आप उससे सही से communicate करोगे तो definitely आप उसके actions देख पाओगे ठीक है तो this is all today for the reading of your crush अगर आपको पसंद आईए वीडियो तो like भी करो okay bye